हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Govt Post में। दोस्तों यूपी पुलिस एसआई से जुड़ी कोई भी जानकारी के लिए आप जुड़ सकते हैं नीचे दिए गए रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दबा करके और बगल में दिए बेल आइकन को ऑल करके प्रेस करें, जिससे कि आने वाले वीडियोस, सारे नोटिफिकेशन, सारे लाइव क्लास के नोटिफिकेशन आपको समय से मिल पाएँ। दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कि न्यू एग्जाम पैटर्न क्या है यूपीएसआई भर्ती 2020 के लिए, और साथ ही साथ ये भी यहाँ पर जानकारी आपको मिलने वाली है कि पास होने के लिए कितने अंक चाहिए होंगे, पहले कितने चाहिए थे, अब कितने चाहिए होंगे, तो इसमें भी बदलाव किया गया है। तो ये बहुत ही अच्छी खुशखबरी है आप लोगों तक। तो वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, पहले तो हम लोग यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आएंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखिए ज्ञात आपको यहाँ पर दिया गया उप निरीक्षक, हो सकता है आपको साफ साफ नहीं दिख रहा होगा तो वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिएगा। देखिए यहाँ पर कह रहा है कि नोटिफिकेशन क्या बोल रहा है कि जो आपकी उप निरीक्षक नागरिक पुलिस सीधी भर्ती के पदों पर वर्तमान में लिखित परीक्षा आयोजित होनी है, तो इन नियमों में चार अलग-अलग विषयों हेतु प्रत्येक विषय में 100 अंक, ये अभी हम आपको बताएंगे एग्जाम पैटर्न क्या है, लेकिन आप समझ लीजिए कि प्रत्येक विषय में 100 अंक में से प्रत्येक विषय में 50 अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी प्राय ये जो अभ्यर्थी थे जिनको 50, पहले क्या होता था कि प्रतिशत पाँच, पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करने रहते थे, ठीक है, जिसमें से अब उक्त विद्यमान नियम के साथ इसमें बदलाव किया गया है। इसके स्थान पर चार अलग-अलग विषयों के लिए निर्धारित चांस 400 अंकों में से प्रत्येक विषय में 35% अंक तक चारों विषयों में कुल 50% का प्राविधान इसमें, ये जो आपकी परीक्षा है, ऑनलाइन परीक्षा है, इसमें रखा गया है, ठीक है ना। तो ये आपकी परीक्षा होनी है, ऑनलाइन परीक्षा होनी है। तो यहाँ पर एग्जाम पैटर्न पहले तो हम लोग देखने वाले हैं, UP SI New Exam Pattern क्या रहने वाला है और इसमें सब्जेक्ट में क्या-क्या होगा और कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखने वाले हैं कि जनरल हिंदी से आपके 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल हिंदी से 40 क्वेश्चन, और इसके जो मार्क्स होंगे, मैक्सिमम मार्क्स की बात करेंगे तो 100 मार्क्स का, ठीक है। Law and constitution, general knowledge यानी जीके, लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन से जो आपके क्वेश्चन बनेंगे 24 क्वेश्चन बनेंगे और 16 क्वेश्चन आपके जीके के होंगे। टोटल मिलाकर के आपके 40 क्वेश्चन यहाँ पर भी बन जाते हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे हिंदी में 40 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन आपका जीके और लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन में हो गए। न्यूमेरिकल मेंटल एबिलिटी टेस्ट में आपके न्यूमेर, ये आपका क्या है, न्यूमेरिकल और जो मेंटल एबिलिटी टेस्ट होता है, इसमें आपके जो क्वेश्चंस होते हैं ये क्वांट के होते हैं, नहीं मैथमेटिक्स के 40 क्वेश्चन हो गए। अब बात करेंगे इंटेलिजेंस टेस्ट, रीजनिंग की बात करेंगे तो यहाँ पर भी 40 क्वेश्चंस होते हैं। टोटल मिलाकर के 160 क्वेश्चन बन जाते हैं। तो यहाँ पर आप लोग ये समझ गए होंगे कि किस किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसे आपको तैयारी करनी चाहिए, ठीक है। यानी आपको यहाँ पर प्रत्येक में 35% अंक लाने अनिवार्य होंगे, इतना आपको पता होना चाहिए। जो क्वालिफिकेशन मिनिमम मार्क्स है वो आपका पैंतीस परसेंट होना चाहिए, पैंतीस परसेंट, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान देंगे, पैंतीस परसेंट मिनिमम क्वालिफिकेशन आपके मार्क्स होने ही चाहिए। अब इसके लिए क्या है कि आपको समय कितना दिया जाएगा, कैसा क्या है, नंबर ऑफ़ क्वेश्चन कितने होंगे। तो नंबर ऑफ़ क्वेश्चन अभी आपने देखा कि 160 क्वेश्चन नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस होंगे और यहाँ पर बात करेंगे मैक्सिमम मार्क्स की तो मैक्सिमम मार्क्स आपका यहाँ पर हो जाएगा 400, ठीक है। चार सौ हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, 400 हो जाएगा। और यहाँ पर प्रत्येक क्वेश्चन की बात करेंगे तो 1.5 पर क्वेश्चन पर क्वेश्चन नंबर मिलेगा, ठीक है। जो मार्क्स होगा वो 2.5 पर क्वेश्चन मार्क्स होगा। अब यहाँ पर ये भी बात करेंगे कि भाई जो ड्यूरेशन मिलने वाला है वो कितना, तो दो घंटे मिलेगा, 120 मिनट यानी दो घंटे टाइम ड्यूरेशन मिलने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करेंगे तो सिलेक्शन प्रोसेस देखना और समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर देखिए तीन चरणों में सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट होने वाला। पहले सीबीटी ऑनलाइन एग्जाम होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। दूसरा आपका होने वाला है documentation and physical standard test. तीसरा आपका फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हम आपको बताने वाले हैं कि जो आपकी क्लासेस स्टार्ट की जा रही हैं वो किस प्रकार से स्टार्ट की जाएंगी। सब इंस्पेक्टर 2000 भर्ती, जो इसका एग्ज़ाम होगा दोस्तों वो एग्ज़ाम आपका एक्सपेक्टेड, यानी आप बात करें संभावित एग्ज़ाम जो है वो आपका फरवरी में होने की संभावना है, जैसा कि बोर्ड द्वारा बोला गया, जैसी जानकारी मिली। तो यहाँ पर आपको देखिए लाइव क्लास आपको मिलेगी, लाइव टेस्ट भी मिलेगा और फ्री पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। तो ये बैच आपका संभावित है 26 अगस्त से सफलता बैच प्रारंभ किया जा रहा है। तो सफलता बैच से ज़रूर जुड़ें जिससे कि आपको आगे सफलता मिल सके। जिसमें आपकी टाइमिंग बैच की रखी गई है मॉर्निंग सुबह सात बजे और दोपहर में साढ़े बारह बजे आपकी ये टाइमिंग रखी गई है। उम्मीद है ये वीडियो से आपको बहुत कुछ जानकारी मिल पाई होगी। अगर कोई जानकारी में आप आ, आपको लग रहा है कि हमें जानकारी मिलनी चाहिए तो कमेंट्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, आपको जानकारी दी जाएगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद वीडियो के लिए। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।